Hello guys, I am Pradeep from WsCube Tech. आज हम देखेंगे कि Static और dynamic website में क्या डिफरेंस होता है। एक्चुअली हम website बनाते हैं तो website के भी क्या होते हैं, टाइप्स होते हैं। एक static होता है, dynamic होता है। अ, दोनों तरह के आपको website बनाने के लिए क्लाइंट्स मिल सकते हैं। कोई क्लाइंट आपसे बोल सकता है कि static website बना दीजिए, अ, कोई क्लाइंट मिलेगा कि वो आपसे बोलेगा dynamic website बना दीजिए। एक्चुअली static और dynamic difference क्लियर नहीं होता बहुत लोगों को कि static क्या है, dynamic क्या है, और static में हम किस लेवल की website बनाएंगे, dynamic के प्रोसेस में किस लेवल की website बनाएंगे। इस प्रोसेस को मैं आप लोगों के सामने क्या करूंगा, क्लियर कराऊंगा, जिससे आपको ये क्लियर हो जाए कि static website, जैसे मैं वर्डप्रेस में कोई बना रहा हूं, मैं Laravel का यूज कर रहा हूं, मैं PHP का यूज कर रहा हूं, मैं HTML CSS का यूज कर रहा हूं, तो वहां पे static क्या होगा, dynamic क्या होगा, static के लिए आपको कौन-कौन सी लैंग्वेजेस आनी चाहिए और dynamic website के लिए कौन-कौन सी लैंग्वेजेस आनी चाहिए, ये पूरे प्रोसेस को आपके सामने क्लियर किया जाएगा। देखिए static website क्या होती है उसको मैं एक बार एक्सप्लेन करता हूं। Static website में क्या होता है, जो आपका Content होता है, जैसे आपने किसी website को ओपन किया उसके अंदर का Content हमेशा फिक्स है। फिक्स होने का मतलब है कि आज अगर आपने किसी website को ओपन किया वहां पे सेम Content दिख रहा है, और एक साल बाद फिर आपने ओपन किया वहां पे फिर भी सेम Content दिख रहा है। अगर आपको static website को समझना है तो क्लियर लॉजिक है कि अगर website पे Content आपका फिक्स्ड होता है और Content कभी भी चेंज नहीं होता है तो वो आपका क्या होता है, static website होता है। तो static website के लॉजिक में आपकी website का Content बार-बार चेंज नहीं होता। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि static website के लॉजिक में आपका Content throughout the process कहीं भी चेंज नहीं होता। एक बार अगर मैंने कोई website बना दी, वो फिक्स हो गई कि यही website होगी। अब उसमें प्रॉब्लम क्या है कि अगर आप किसी क्लाइंट के लिए website बना रहे हैं, मान लीजिए कोई क्लाइंट है, उसने कहा कि मेरे लिए आप static website बनाइए। अगर आपने किसी क्लाइंट के लिए static website बना दी तो क्लाइंट के पास कोई भी ऑप्शन नहीं है कि वो अपनी website का डेटा चेंज कर पाए। क्लाइंट को हमेशा क्या होगा, डेवलपर के ऊपर डिपेंड होना पड़ेगा, क्योंकि मैं एक डेवलपर हूं, मैंने कोड करके क्या किया, website बना दिया और क्लाइंट ने उस website को देख लिया और उसने अप्रूव कर दिया। उसको लगा कि एक साल बाद फोन नंबर चेंज करना है अपनी website का, तो वो static website के लॉजिक में फोन नंबर चेंज नहीं कर पाएगा। और static website में हमेशा जो डिपेंडेंसी होती है वो क्या होती है, डेवलपर के ऊपर होती है। तो static website एक तरह से Content को फिक्स करती है। Content को फिक्स करने का मतलब क्या है, देखिए मैं आपको बताता हूं। मान लीजिए कि आपने कोई website बनाई, ई कॉमर्स website या कोई भी website बनाई, जैसे यहाँ पे एक इमेज ली गई है, इसी का एग्जांपल लेता हूं। ये एक इमेज है, इस इमेज के अंदर देखिए इधर लेफ्ट की साइड एक इमेज लिया गया और इधर की साइड Content है। ये अगर हमेशा के लिए फिक्स है, फिक्स होने का मतलब है आपको आज भी यही दिख रहा है और अगर आप एक साल बाद भी जाके देखते हैं तो यही Content दिखता है, तो आप समझ जाइए कि वो website क्या है, आपकी static website है। Static website के लॉजिक में आपका Content हमेशा फिक्स्ड होता है, आप उस Content को चेंज नहीं करते हैं। देखिए दूसरे पॉइंट में ये लिखा गया है कि static website जब भी आप बनाते हैं तो डेटाबेस का यूज नहीं करते। डेटाबेस का यूज होगा तो वो dynamic होगी, डेटाबेस का यूज नहीं होता। Static website क्या होती है, HTML CSS के कॉम्बिनेशन से उसी पेज पे Content को रखा जाता है। आपका Content पेज के ऊपर ही रहेगा, कहीं server पे स्टोर नहीं होगा, कहीं डेटाबेस में स्टोर नहीं होगा। तो यहाँ पे डेटाबेस की कनेक्टिविटी नहीं की जाती है। Static website Content को फिक्स रखती है। Static website में आपका डेटाबेस कनेक्ट नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पे यह भी लिखा गया है कि static website जब भी आप बनाएंगे तो static website आपकी हमेशा फास्ट लोड होती है as compare to dynamic website. अब फास्ट लोड होने का मतलब है क्योंकि वो server से कम्युनिकेट करती ही नहीं है, आप जैसे ही website पे जाते हैं वो तुरंत लोड हो जाएगी, क्योंकि जो भी Content होता है वो उस पेज पे ही रहता है और वो डेटा को तुरंत ही आपके सामने क्या कर देता है, लोड कर देता है। Static website में Content फिक्स, डेटाबेस का कोई लॉजिक नहीं है और static website हमेशा आपकी क्या होगी, फास्ट होगी। और static क्या होती है, डायरेक्टली लोड होती है क्लाइंट browser पे, मतलब browser पे ही वो क्या हो जाती है, लोड हो जाती है, क्योंकि server से कुछ लेके आना ही नहीं है और browser पे डेटा को क्या कर देना है, डिस्प्ले कर देना है। अब मैं एक एग्जांपल के लिए क्या करता हूं, WsCube Tech dot com को ओपन करके आपको दिखाता हूं, जिससे आप लॉजिक को सेट कर पाओ कि इसमें static क्या है। देखिए देखिए ये website है WsCube Tech dot com, जो आपके सामने क्या हो रही होगी, दिख रही होगी। इस website के अंदर देखिए मैंने इसी इमेज को यहां से उठाया, ये आपके सामने डेटा आ रहा है। अगर ये जो डेटा है, जैसे ये कंपनी की इंफॉर्मेशन लिखी गई है, तो कंपनी की इंफॉर्मेशन तो मैंने फिक्स लिख दी, इसको तो मैं चेंज करूंगा नहीं। तो ये चीज क्या हो गया, एक तरह से static हो गया, मैं इस डेटा को बार बार चेंज नहीं करूंगा। और डेटा अगर चेंज हो रहा होता तो वो dynamic होता, वो आगे के लॉजिक में अभी समझाऊंगा। ये Content आपका अपनी website पे क्या हो जाए, फिक्स हो जाए और आप इसको पूरे इंटायर प्रोसेस में कहीं भी चेंज ना करें, तो वो आपका क्या होता है, static होता है। एक्चुअल में लॉजिक ये होता है, static हमेशा website का डिजाइन होता है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे आपके सामने एक तरफ इमेज दिख रही है और एक तरफ आपका Content दिख रहा है, इमेज और Content ही आएगा, हमेशा इमेज और Content ही आएगा। आइकन्स चेंज हो गए तो वो आपका dynamic हो सकता है, मगर दिखाने का डिजाइन यही रहेगा कि लेफ्ट में इमेज रहेगी और राइट में आपका क्या होगा, Content होगा। तो static हमेशा डिजाइन वाले पार्ट को ही हम क्या करते हैं, इंप्लीमेंट करते हैं। डिजाइन वाले पार्ट को ही हम क्या कहते हैं, static बोलते हैं। जो आपका डिजाइनिंग का पोर्शन होता है वो हमेशा static होता है। एक एग्जांपल के लिए मैं आपको क्लियर करता हूं जिससे आप रिलेट कर पाए और समझ पाए। देखिए static website का एक एग्जांपल क्या होगा, मान लीजिए कि आप अपना क्या कर रहे हैं, रिज्यूम बना रहे हैं। आप static website बनाएंगे तो static website में मान लीजिए कि आप अपना रिज्यूम बना रहे हैं, रिज्यूम को क्या कर रहे हैं, एज ए website के फॉर्मेट में रख रहे हैं। रिज्यूम का फॉर्मेट क्या होता है कि आप अपने बारे में लिखते हैं। मैं मतलब अपने रिज्यूम को एज ए website के फॉर्मेट में रिप्रेजेंट कर रहा हूं, वो रिज्यूम मैं क्या करूंगा, static ही बनाऊंगा, क्योंकि जो मेरा नेम होगा वो static ही होगा। आप नेम को कभी तो चेंज नहीं करेंगे, क्योंकि नेम जो होगा वो static होगा, मेरा डेट ऑफ बर्थ भी क्या होगा, static ही होगा। तो इस तरह की इंफॉर्मेशन मैं क्या कर सकता हूं, static रख सकता हूं, क्योंकि ये मैं चेंज करना ही नहीं चाहूंगा। अगर मैं अपने नेम को बार बार चेंज करना चाहता हूं तो वो dynamic का प्रोसेस हो जाएगा। Static अगर एग्जांपल समझना है तो ये जो पोर्टफोलियो की websites होती हैं, जैसे मेरी रिज्यूम की websites हो गई, अब कोई लैंडिंग पेज बनता है तो वो भी मोस्टली क्या होता है, static ही बनता है। Static में क्या होता है, Content फास्ट लोड होता है browser पे। और जैसे मैंने अपना रिज्यूम बना, बनाया तो मैंने अपने बारे में लिखा, मैंने अपनी date of birth, name, qualification, ये सारी चीजें लिखी। अगर इस चीज को website के फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करना है तो वो मैं static ही बनाऊंगा, उसको dynamic के प्रोसेस में नहीं रखूंगा। उसका रीजन ये है क्योंकि ये इंफॉर्मेशन मैं बार बार चेंज नहीं करूंगा। अगर ये इंफॉर्मेशन बार बार चेंज होती है तो मैं इस प्रोसेस को dynamic रखूंगा। Dynamic क्या होता है वो मैं समझाऊंगा। Dynamic जिसके अंदर डेटा चेंज कर सकते हैं, वो प्रोसेस आगे आएगा। मगर static के प्रोसेस को आप क्लियर समझिएगा कि अगर आपकी website पे डेटा को फिक्स रखना है तो आप static बनाइए, और क्लाइंट की डिपेंडेंसी जिसके लिए आप website बना रहे हैं, जो भी क्लाइंट आपका है अगर उसके लिए आप website बना रहे हो तो उसकी डिपेंडेंसी हमेशा डेवलपर के ऊपर रहेगी, क्योंकि क्लाइंट के पास कोई ऑप्शन नहीं है कि website का डेटा चेंज हो जाए। आपके पास ही कॉल करके कहेगा फोन नंबर चेंज कर दीजिए, ईमेल चेंज कर दीजिए, Content चेंज कर दीजिए, क्योंकि हमने कोड में क्या किया उसको लिखा है। और static के लिए आप क्या यूज करते हैं, जब भी static website बनेगी तो static website के लिए आपका लॉजिक क्या होता है, आप static website के लिए जो लैंग्वेजेस यूज करते हैं ये मैं आपके सामने बता रहा हूं। आप HTML का यूज करते हैं, static होता है क्लाइंट साइड, जो browser पे लोड हो जाता है और आपके सामने डिस्प्ले हो जाता है। हम यहाँ पे CSS का यूज करते हैं, हम यहाँ पे JavaScript का यूज करते हैं, हम यहाँ पे बूटस्ट्रैप का यूज करते हैं। ऐसे और भी होते हैं। फ्रंट एंड के पार्ट्स को मैं static बात कर रहा हूं। जो आपका फ्रंट एंड का डिजाइन होता है वो हमेशा हम क्या समझते हैं, static होता है, क्योंकि जो डिजाइन का फॉर्मेट होता है वो हम बार बार नहीं चेंज करते। हम जो चेंज करते हैं वो क्या चेंज करते हैं, डेटा को चेंज करते हैं, और डेटा अगर आपका चेंज हो रहा है तो उसको हम dynamic बोलते हैं। Static का एक रियलिस्टिक एग्जांपल, मान लीजिए कि आपका टेंथ का रिजल्ट आया, उस रिजल्ट को आप क्या कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो आप नंबर नहीं चेंज कर पाएंगे। जो आया है वो आपके लिए क्या है, फिक्स है, आप उसको देख के रुक जाएंगे। तो static मतलब जो मेरे पास आ गया और मैं उसको चेंज ही नहीं कर पा रहा, तो वो आपका क्या static है, आपका नेम static होगा, आपका डेट ऑफ बर्थ static होगा, आपका फादर का नाम static होगा। अगर आपको चेंज भी करवाना है, जैसे आपने कहा कि मेरा नाम गलत हो गया मार्कशीट में, तो आपको बोर्ड में जाना पड़ेगा, वहां से चेंज होगा। तो बोर्ड उसके लिए क्या है, डेवलपर है। मार्कशीट आपकी website हो गई, बोर्ड हो गया डेवलपर। आप जाइए और वहां से जाके क्या कर सकते हैं, चेंज करवा सकते हैं। आपके पास कोई ऐसा डायरेक्ट ऑप्शन नहीं है कि आप अपने मार्कशीट का डेटा क्या कर पाए, चेंज कर पाए। तो वो एक static का रियल एग्जांपल है जिससे आप कनेक्ट कर पाए और चीजों को क्लियर समझ पाए। तो static एक तो फास्ट लोड होगी, Content उसके अंदर फिक्स्ड होगा, वो भी website ही है, और डायरेक्ट मतलब क्लाइंट साइड पे ही क्या हो जाएगी, लोड हो जाएगी। और डेटाबेस कनेक्टिविटी का कोई लॉजिक नहीं है, क्योंकि static website में Content आपका क्या होता है, पेज पे ही होता है और डायरेक्ट ही आपके सामने दिख जाता है। तो ये प्रोसेस आपके सामने क्लियर हो गया होगा कि static website में क्या क्या होता है। देखिए अब आते हैं dynamic में। Dynamic क्यों बनती है website? देखिए dynamic क्लाइंट को थोड़ा आसान प्रोसेस बनाने के लिए, क्लाइंट को आसान प्रोसेस बनाने का मतलब क्या है, मान लीजिए कि आपने कोई ई कॉमर्स website बनाई, एक ई कॉम website बनाई। ई कॉम का मतलब है ई कॉमर्स website बनाई। ई कॉमर्स website में क्या होता है, यहाँ पे प्रोडक्ट्स आते हैं। यहाँ पे मान लीजिए चार प्रोडक्ट्स आ रहे हैं। यहाँ पे dynamic website का कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं। Dynamic website में क्या होता है, डेटा चेंज हो सकता है, मतलब यहाँ पे डिजाइन तो चार ही रहेंगे मगर अंदर का डेटा चेंज हो जाएगा। मान लीजिए कि यहाँ पे आपके सामने आपने फ्लिपकार्ट डॉट कॉम को ओपन किया, यहाँ पे आपके सामने एमआई का मोबाइल दिख रहा है, यहाँ पे मान लीजिए एमआई आ गया, यहाँ पे वीवो आ गया, यहाँ पे मान लीजिए आईफोन का मोबाइल आ गया, और यहाँ पे मान लीजिए कोई भी मान लीजिए इंटेक्स का मोबाइल आ गया या कोई भी आ गया, एक मोबाइल का नाम मैंने ले लिया बस जस्ट एग्जांपल के लिए। आपके सामने यहाँ पे चार मोबाइल दिख रहे हैं, मगर जरूरी नहीं है कि चार ये आज दिख रहे हैं तो कल भी दिखें। जब आप कल आएंगे तो मोबाइल यहाँ पे क्या हो गया, चेंज हो गए। पहले नंबर पे सैमसंग का मोबाइल आ गया, तो इसका मतलब है जो डिजाइन का फॉर्मेट है, जो चार कॉलम का डिजाइन था वो तो static है, पर अंदर का डेटा आपका क्या है, dynamic है। तो dynamic में क्या होता है, आप डेटा को क्या कर पाएंगे, चेंज देख पाएंगे कि यूजर आ रहा है, यूजर के अकॉर्डिंग डेटा क्या हो रहा है, चेंज भी हो रहा है। एक एग्जांपल के लिए बहुत सिंपल सा है, आप लोग फेसबुक चलाते हैं तो फेसबुक में क्या करते हैं, प्रोफाइल की फोटो सेलेक्ट करते हैं, फोटो सेलेक्ट करके आप ब्राउज बटन पे क्लिक करते हैं, आपका प्रोफाइल फोटो चेंज हो जाता है। तो वहां पे आपको कोड नहीं करना पड़ता, वहां पे आपने जाके कोई कोड नहीं किया, वहां पे ब्राउज बटन को सेलेक्ट किया और अपडेट बटन पे क्लिक किया और आपका फोटो चेंज हो गया। अब मैं आपसे कहूं कि आप फेसबुक का लोगो चेंज करके दिखाइए, तो फेसबुक का लोगो आप लोगों के लिए static है, पर फोटो चेंज करने का ऑप्शन आपके लिए फेसबुक ने दिया है, तो वो आपका क्या है, एक dynamic लॉजिक है। dynamic के प्रोसेस में आपका डेटा आप क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं लॉजिक के अकॉर्डिंग। अब ऐसा नहीं है कि मैं आपसे कहूं कि फ्लिपकार्ट की वेबसाइट पर जाइए और प्रोडक्ट का प्राइस चेंज कर दीजिए, वो पॉसिबल नहीं होगा आपके लिए। वो जिन्होंने भी वेबसाइट बनाई होगी, जैसे फ्लिपकार्ट की वेबसाइट किसी क्लाइंट के लिए बनी होगी, तो वो क्लाइंट उस प्राइस को चेंज कर सकता है, तो प्राइस उसके लिए dynamic है और आपके लिए क्या है, static है। तो static में डेटा फिक्स्ड होता है, dynamic में डेटा क्या हो सकता है, चेंज हो सकता है। चेंज होने का मतलब है आ, कल आप जब आए तो डेटा यहाँ पे चेंज मिलेगा और डेटा में कौन सा डेटा आ जाएगा वो पता नहीं है। तो dynamic के प्रोसेस में हमेशा डेटा क्या होता रहता है, चेंज होता रहता है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है dynamic website unique content to visit each time view the site. जब भी आप वेबसाइट को ओपन करते हैं तो आपके लिए यूनिक Content दे सकती है। जैसे मैं मैंने मान लीजिए फ्लिपकार्ट पे जाके मोबाइल सर्च किया तो मैं कल आऊंगा तो मुझे मोबाइल ही दिखाने लग जाएगा। आप लोग लैपटॉप सर्च करेंगे तो लैपटॉप दिखाने लग जाएगा। तो मेरी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग डेटा क्या हो रहा है आपके पास आ रहा है, तो वो dynamic है। अगर फ्लिपकार्ट कहे कि मैं केवल आईफोन ही बेचूंगा तो वो एक क्या है, static है। वो हमेशा आप मोबाइल्स को क्या कर सकता है, चेंज कर सकता है, तो वो प्रोसेस आपके लिए क्या है, dynamic है। देखिए यहाँ पे ये भी लिखा है कि जब आप dynamic website बनाते हैं तो उसके अंदर क्या होता है, लोकेशन, लैंग्वेज, उनके अकॉर्डिंग भी डेटा क्या हो जाता है आपके पास आ जाता है। तो उस प्रोसेस को भी हम डायनेमिकली ही हैंडल कर सकते हैं, static हैंडल नहीं कर सकते, क्योंकि static डेटा में आपका कोई भी लॉजिकल काम नहीं होगा। जो डेटा एक बार बन गया वही दिखेगा आपको। और इस जो आपकी dynamic website होती है वो डेटाबेस से कनेक्ट हो जाती है और डेटाबेस से कनेक्ट होकर डेटा को क्या करती है, आपके सामने डिस्प्ले कर देती है। तो आपकी dynamic website में आपको इमेज भी चेंज मिल सकती है, आपका Content भी चेंज मिल सकता है, मतलब वहां पे डेटा चेंज हो सकता है। तो जब भी हम dynamic website बनाते हैं, dynamic website के केस में देखिए, जब भी आप dynamic website बनाएंगे तो dynamic website के केस में दो फेस होते हैं। एक होता है वेबसाइट, वेबसाइट वो पार्ट होता है जो यूजर को दिखता है, यूजर गया और यूजर जाके क्या करता है, वेबसाइट पर रुकता है और वहां पे प्रोडक्ट देखा, ये सारी चीजें देखता है। और एक होता है कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल बोले या आप इसको एडमिन पैनल बोले। कंट्रोल पैनल कौन सा पार्ट होता है, कंट्रोल पैनल वो पार्ट होता है जिसमें मतलब क्लाइंट डेटा को क्या कर सकता है, हैंडल कर सकता है। जैसे यहाँ पे एक वेबसाइट पे यूजर आया, यूजर ने देखा कि यहाँ पे उसको चार प्रोडक्ट्स दिख रहे हैं, ये चार प्रोडक्ट्स लाइन से दिख रहे हैं, इस प्रोडक्ट्स का नाम एबीसी, आप कुछ भी ले लीजिए, जैसे ये प्रोडक्ट ए है, ये बी है और ये सी है और ये डी है, और यहाँ पे इनकी प्राइस है, जैसे यहाँ पे 200 लिखा मैंने, यहाँ पे 300 लिखा, यहाँ पे 250 लिखा और यहाँ पे।
थ्री फिफ्टी लिखा। तो यूजर आया, यूजर को क्या है, ये प्रोडक्ट भी खरीदना है तो उसको प्राइस दिख गया थ्री हंड्रेड। मगर क्लाइंट को क्या लगा कि मुझे इसकी प्राइस चेंज करनी है, तो क्लाइंट के पास क्या होता है, एक कंट्रोल पैनल होता है जिससे वो अपनी वेबसाइट के डेटा को क्या कर सकता है, कंट्रोल कर सकता है। और ये static के प्रोसेस में नहीं हो सकता। Static के प्रोसेस में क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि डेटा आपके पेज पे ही स्टोर रहता है। Dynamic के प्रोसेस में आप डेटा को क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, क्योंकि dynamic के प्रोसेस में आप हमेशा वेबसाइट का एक कंट्रोल पैनल बना के देते हैं। हमेशा दो पार्ट्स होते हैं, वेबसाइट यूजर्स के लिए होती है, कंट्रोल पैनल आप लोगों के लिए नहीं होगा, यूजर्स के लिए नहीं होगा। कंट्रोल पैनल हमेशा क्लाइंट के लिए होगा जो हमसे वेबसाइट्स बनवा रहा है, उसी के पास एक्सेस होगा, वो लॉगिन करके वेबसाइट के डेटा को क्या कर सकता है, चेंज कर सकता है। तो इस प्रोसेस के लिए अगर क्लाइंट की रिक्वायरमेंट है कि मुझे फोन नंबर चेंज करना है तो उसको कोड नहीं करना है, उसके पास फॉर्म आएगा, फॉर्म के अंदर फॉर्म नंबर, फोन नंबर डालेगा और अपडेट बटन पे क्लिक करेगा और वेबसाइट पे फोन नंबर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो इस प्रोसेस के लिए हम dynamic website बनाते हैं। Dynamic website में आप कंट्रोल पैनल बना के देंगे तो आप क्लाइंट को समझा सकते हैं कि ये कंट्रोल पैनल है, आप यहां से अपनी वेबसाइट का डेटा क्या कर सकते हैं, हैंडल कर सकते हैं। Static website के कॉन्सेप्ट में कंट्रोल पैनल का कोई लॉजिक नहीं होता। Static website के लॉजिक में कोई कंट्रोल पैनल का लॉजिक नहीं होता, डेटा आपके पेज पे ही होता है, पेज के थ्रू ही डेटा क्या होगा, चेंज होगा। तो dynamic website हमेशा दो फेज में होती है, एक वेबसाइट और एक कंट्रोल पैनल। जब भी कोई dynamic website बनेगी तो हमेशा ध्यान रखिए, जब भी आप वर्डप्रेस के अंदर वेबसाइट बनाते हैं तो वर्डप्रेस में वेबसाइट का भी लुक आता है और एक डैशबोर्ड का भी लुक आता है। तो वर्डप्रेस प्योर dynamic website बनाने के लिए यूज होता है। तो dynamic website बनाने के लिए आप क्या क्या यूज कर सकते हैं, जैसे जब भी आप dynamic website बनाते हैं तो आपको PHP, MySQL, यहाँ पे मान लीजिए आप इसके फ्रेमवर्क का यूज कर सकते हैं, Laravel ये भी dynamic के लिए है, वर्डप्रेस भी आपका क्या है, dynamic के लिए है। आप इनके अंदर static बना ही नहीं सकते। Static के लिए केवल आप HTML, CSS और JavaScript और बूटस्ट्रैप और चार चीजें आती हैं, आप आसानी से static website मतलब एक डिजाइनिंग का फॉर्मेट बना देंगे और डेटा उसी के अंदर स्टोर कर देंगे। PHP, MySQL, Laravel और वर्डप्रेस, इसका यूज करके आप dynamic website को बना सकते हैं, server से कनेक्ट कर सकते हैं, MySQL डेटाबेस से डेटाबेस से कनेक्ट कर सकते हैं। अब जरूरी नहीं है कि PHP ही आपका बैकएंड में यूज होगा, इसको हम बैकएंड बोलते हैं और static को फ्रंट एंड बोलते हैं। बैकएंड के लिए आप पाइथन प्लस जेंगो यूज कर सकते हैं। अब बैकएंड के लिए आप नोड जेएस भी यूज कर सकते हैं, बैकएंड के लिए आप डॉट नेट भी यूज कर सकते हैं, बैकएंड के लिए आप जावा भी यूज कर सकते हैं। तो बैकएंड में बहुत सारी लैंग्वेजेस है जो वेबसाइट पे काम कर जाएंगी। किसी भी वेबसाइट का फ्रंट एंड क्या होता है, सेम होता है, जैसे HTML, CSS, JavaScript और बूटस्ट्रैप हमेशा वो फिक्स होगा कि उसके अंदर ही फ्रंट एंड बनेगा। बैकएंड के लिए आप इन लैंग्वेज को क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो static website आप लोगों के सामने क्लियर है, Content को फिक्स रखती है, उसके अंदर server की कनेक्टिविटी नहीं होती डेटाबेस की, और static website फास्ट लोड होती है। Dynamic website में आपका डेटा क्या हो सकता है, चेंज हो सकता है, यूजर के अकॉर्डिंग भी हो सकता है कि यूजर अगर कोई आ रहा है तो उसके व्यू के अकॉर्डिंग भी डेटा चेंज हो सकता है। और dynamic website में डेटाबेस की कनेक्टिविटी होती है और dynamic website में हमेशा क्या है, कंट्रोल करने के लिए आपको कंट्रोल पैनल मिलता है। वेबसाइट का पार्ट अलग है और कंट्रोल पैनल का पार्ट अलग है। वेबसाइट यूजर के लिए, कंट्रोल पैनल क्लाइंट के लिए, और जिन्होंने भी वेबसाइट को बनाया वो होते हैं डेवलपर्स, जो वेबसाइट को क्या करते हैं, डेवलप करते हैं। तो जब भी हम website बनाते हैं तो सामने वाले की रिक्वायरमेंट है static, तो static थोड़ी कम कॉस्टली होती है क्योंकि उसमें डेटाबेस और इनका हम यूज नहीं करते, डायरेक्ट website बना के दे देते हैं। और जब भी dynamic website आएगी तो उसमें दो होंगे, एक बैकएंड होगा और एक फ्रंट एंड होगा। मतलब फ्रंट एंड जो यूजर्स को दिख रहा है, बैकएंड जो क्लाइंट के लिए हम डेवलप करेंगे। तो उस प्रोसेस के लिए आप थोड़ा सा चार्ज हाई पे कर सकते हैं क्योंकि उसमें आप डेटा को कंट्रोल करने के लिए क्लाइंट का ऑप्शन बना रहे हैं कि क्लाइंट आए और कंट्रोल पैनल में डेटा को क्या कर सकता है, हैंडल कर सकता है, अपनी website का डेटा चेंज कर सकता है। तो इस लॉजिक के लिए आप dynamic website को क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो ज्यादातर अगर आप website के किसी एग्जांपल्स को देखेंगे तो ज्यादातर website के एग्जांपल्स में आपको dynamic ही मिलेगा, क्योंकि मोस्टली जितनी भी websites बनती है वो dynamic ही है। जैसे हम फ्लिपकार्ट की बात करें, फ्लिपकार्ट dynamic है। आप कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो प्रोडक्ट में जरूरी थोड़ी है कि एक फिक्स आपका एड्रेस है, आप वहां पे मल्टीपल एड्रेस भी क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। उस प्रोसेस के लिए उसने आपको एड्रेस ऑप्शन का, एड्रेस का ऑप्शन क्या किया है, dynamic दिया है, जिससे आप मल्टीपल एड्रेस वहां पे क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। अगर फ्लिपकार्ट बोले कि आपको केवल इसी एड्रेस पे ऑर्डर प्लेस करना है तो वो आपके लिए static हो जाएगा। तो आप ऑर्डर भी मल्टीपल एड्रेस पे कर सकते हैं, आप उसके अंदर अपना अपडेट भी कर सकते हैं प्रोफाइल। तो वो चीजें उसने आपके लिए क्या कर रखी है, dynamic बना रखी है। तो फ्लिपकार्ट एक dynamic website है, फेसबुक dynamic है, क्योंकि आप अपने पोस्ट को ऐड कर सकते हैं, पोस्ट को चेंज कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। ये सारा प्रोसेस आपके लिए क्या है, dynamic है। Static केवल डिजाइन है, जो दिख रहा है वही आपको कल भी दिखेगा, वही आपको एक साल बाद भी दिखेगा। तो ये चीजें आपके सामने क्लियर हो गई होंगी कि static क्या होता है और dynamic क्या होता है। और इसी टाइप के आपके पास content आते रहेंगे जिससे आप रिलेट कर पाओ कि हमें कब किस टाइप की website बनानी चाहिए। अब पोर्टफोलियो रिज्यूम हो तो static, अगर कोई e commerce educational travel based website हो तो dynamic. इस प्रोसेस के लिए आप इस लॉजिक को क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो अभी के पार्ट में इतना ही था, आगे के पार्ट्स में मिलते हैं और चीजों को और क्लियर करते हैं और आपके सामने ऐसे ही टॉपिक आते रहेंगे और आप रिलेट भी करते रहेंगे। Thank you so much guys.